नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
इस वीडियो में हम प्रतिबल विकृति वक्र के बारे में समझेंगे, जिसे अंग्रेजी में स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व भी कहा जाता है। तो इसे समझने के लिए हमने कंसिडर किया है एक धात्विक तार को, यानी कि एक मेटालिक वायर को। लीजिए, ये हमारे पास धात्विक तार है। अब हम इस पर इसे मान लीजिए इस तरीके से बल लगा रहे हैं, इस दिशा में तथा इस दिशा में। तो यहाँ पर इस तार के लिए हम देखेंगे कि प्रतिबल के साथ विकृति में कैसे परिवर्तन आता है। ठीक है, ये समझ में आया। अब यहाँ पर हम कंसिडर करेंगे प्रतिबल तथा विकृति का ग्राफ। तो यहाँ पर हमने प्रतिबल को प्रदर्शित किया है तथा यहाँ पर विकृति को प्रदर्शित किया है। क्या इतनी बात समझ में आई? अब यहाँ पर जो ये तार है, इस पर जब हम प्रतिबल लगाते हैं तो हमें जो ग्राफ मिलता है वो कुछ इस प्रकार का होता है। ठीक है, अब ये कैसे है, क्या है, ये हम अच्छे से समझेंगे। अभी के लिए आप ये जानिए कि ग्राफ कुछ इस तरीके से दिखेगा। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये है कि जैसे किसी पर्टिकुलर प्रतिबल के लिए यहाँ पर एक विकृति आएगी, यानी कि इस तरीके से आ जाएगी, है ना। तो यहाँ पर इस बिंदु के लिए यदि इस ये प्रतिबल है तो विकृति ये हो गई। यहीं पर यदि मैं इसे इस पॉइंट पर निकालना चाहूं तो ये देखिए, जिस भी पॉइंट पर आप देखना चाहेंगे तो ये चेंज होता जाएगा। तो यहाँ पर इस बिंदु पर क्या हो रहा है, प्रतिबल ये है तथा इसके लिए विकृति ये है। क्या इतनी बात समझ में आई? तो यहाँ पर हमने ऐसे ही कुछ बिंदुओं को आपस में जोड़ दिया जिससे हमें ये वक्र मिला। क्या इतनी बात समझ में आई? अब देखिए, मान लीजिए आपने कभी अपने घर पे भी किया होगा, मान लीजिए कोई तार है, ठीक है, अब जब आप उसको खींचते हैं, ठीक है, मान लीजिए आपने दोनों ही तरफ से इस पर बल लगाया, यानी कि प्रतिबल लगाया, तो अब ये क्या होगा बताइए, ये क्या होगा? ये यहाँ पर इस तरीके से बढ़ जाता है। दिख रहा है आपको यहाँ पर जो ये तार है ये बढ़ रही है। जब आप इस पर क्या लगा रहे हैं, प्रतिबल लगा रहे हैं।
समझ में आया इतना? तो यहाँ पर हम बात करेंगे कुछ बिंदुओं की। तो सबसे पहले यदि मैं बात करूं यहाँ पर बिंदु ए की, तो मान लीजिए ये यहाँ पर बिंदु ए है। अब यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पर जो प्रतिबल है वो विकृति के कैसे है, अनुक्रमानुपाती। और आप जानते हैं कि प्रतिबल, ठीक है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है विकृति के, किसके द्वारा, हुक के नियम के द्वारा, है ना। यानी कि जितना आप प्रतिबल लगाते जाएंगे किसी वस्तु पर उतनी ही उस पर विकृति आती जाएगी, यानी कि जितना आप इस पर प्रतिबल लगाएंगे उतनी ही ये लंबी होती जाएगी, यानी इस पर डिफॉर्मेशन आती जाएगी, ठीक है। यानी कि ये यहाँ पर हुक के नियम का पालन करेगी। अब यदि आप यहाँ पर जो प्रत्यारोपित बल है जो आप यहाँ पर लगा रहे हैं उसे हटा दें तो क्या होगा, जो ये तार है ये अपनी प्रारंभिक विमाओं को पुनः प्राप्त कर लेगी, यानी कि जो ये ओरिजिनली थी ये उतनी ही हो जाएगी, है ना। तो यहाँ पर जो ये ठोस है ये एक प्रत्यास्थ पिंड जैसा आचरण करता है, यानी कि जो इसका प्रत्यानन बल है वो इसे वापस उसके ही प्रारंभिक विमाओं में लेकर आ जाता है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जो ये पोर्शन है, कौन सा वाला, ये देखिए ओ ए वाला, यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर हुक के नियम का पालन हो रहा है। और यहाँ पर जो ये बिंदु ए है इस बिंदु को कहा जाता है आनुपातिक सीमा, क्योंकि इस सीमा तक जो प्रतिबल और विकृति है वो आपस में कैसे हैं, अनुक्रमानुपाती हैं, ठीक है। तो इसे कहा जाता है आनुपातिक सीमा। क्या इतनी बात समझ में आई? अब देखिए, यदि आप बिंदु ए के बाद इस पर प्रतिबल लगाएं, यानी कि इस तरीके से, ये देखिए यहाँ पर आप प्रतिबल को बढ़ाते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, ये बिंदु ए आ गया और आप इसको बिंदु ए से भी ज्यादा बढ़ाना चाह रहे हैं, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, धीरे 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 ये और बढ़ेगा, ठीक है। तो ये देखिए इसने ए जो बिंदु है उसे क्या कर दिया है, क्रॉस कर दिया है। यानी कि अब देखते हैं कि तार पे हम क्या कर रहे हैं, यानी कि जो हम इस पर प्रतिबल लगा रहे हैं, ऐसे लगा रहे थे, ठीक है। तो एक बिंदु ए होता है जहां पर प्रतिबल विकृति के अनुक्रमानुपाती होता है, परंतु जैसे ही आप इस बिंदु को क्रॉस करते हैं तो क्या होगा, तब जो प्रतिबल है वो विकृति के अनुक्रमानुपाती नहीं होता है, ठीक है। अब जैसे ही आप ये प्रत्यारोपित बल हटाएंगे तो जो ये तार है ये पुनः अपने प्रारंभिक विमाओं में आ जाएगी, यानी कि प्रारंभिक विमाओं में तो आ रही है, परंतु यहाँ पर प्रतिबल और विकृति आपस में अनुक्रमानुपाती नहीं है। जैसे कि आप यहाँ पर देख पाएंगे मैंने ये इसे थोड़ा नीचे कर दिया ताकि यहाँ पर हमें अच्छे से दिखे, ठीक है। तो जैसे ही आप बिंदु ए को क्रॉस करते हैं, यानी कि आनुपातिक सीमा को क्रॉस कर देते हैं, तो मान लीजिए इस बिंदु की बात कर ली हमने, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो प्रतिबल है वो थोड़ा-थोड़ा बढ़ रहा है, परंतु जो विकृति है वो प्रतिबल के मुकाबले अधिक बढ़ रही है, ठीक है। यानी कि यहाँ पर, और एक और बात, यहाँ पर जैसे मान लीजिए हम मैं बात करूं बिंदु बी की जो कि यहाँ पर है, ठीक है, तो बिंदु बी पर आने पर क्या होगा, जैसे ही आप जो प्रत्यारोपित बल है उसे हटाते हैं तो आपने देखा था ना कि तार अपनी जो प्रारंभिक विमाएं थी उन्हीं में वापस आ जाता है। यानी कि यहाँ पर क्या है, ये एक प्रत्यास्थ पिंड की तरह ही क्या कर रहा है, कार्य कर रहा है, ठीक है। यानी ओ से ए तक तथा ए से बी तक ये एक प्रत्यास्थ पिंड की तरह ही कार्य कर रहा है। इन दोनों में अंतर इतना है कि जो ओ ए है यहाँ पर प्रतिबल तथा विकृति अनुक्रमानुपाती है, ए से बी में ये अनुक्रमानुपाती नहीं है, ठीक है। यहाँ पर जो बिंदु बी है इसे कहा जाता है, आप इसे कह सकते हैं प्रत्यास्थ सीमा, इसका एक और नाम है, ठीक है। तो प्रत्यास्थ सीमा, और इसे पराभव बिंदु भी कहा जाता है, पराभव बिंदु। अब यहाँ पर जो ये बिंदु बी है, यदि मैं इसके संगत यहाँ पर प्रतिबल देखूं, यानी कि ये देखिए ये हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रतिबल को क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है पराभव सामर्थ्य, ठीक है। क्या कहा जाएगा इसे, यहां पर लिख देते हैं पराभव सामर्थ्य। अब यहां पर मैं आपको एक और चीज समझाऊंगी जो इसके नाम में भी छुपी है। तो देखिए, जो यहां पर इसका नाम है प्रत्यास्थ सीमा, यानी कि जो बी बिंदु है इसके पश्चात यदि आप इस तार पर और प्रतिबल लगाते हैं तो ये अपनी प्रत्यास्थता के गुण को खोने लगेगा। यानी कि जो बिंदु बी है वो इस तार की क्या है, एक सीमा है, किसकी, प्रत्यास्थता की। इसीलिए बिंदु बी को बोला गया है प्रत्यास्थ सीमा। समझ में आया? तो आई होप आपको इतना तो समझ में आ गया होगा कि यहाँ ए से बी में क्या हो रहा है और ओ से ए में क्या हो रहा है। समझ में आया? यहाँ पर जो ये पूरा पोर्शन है ओ से लेकर बी तक का, इसे कहा जाता है प्रत्यास्थ आचरण, क्योंकि यहाँ पर जो ये तार है ये अपनी प्रत्यास्थता को कायम किए हुए है। अब यदि आप प्रत्यास्थ सीमा के पश्चात इस पर और प्रतिबल लगाएंगे, यानी कि इस तार को आप, कि अब आप इस तार पर काफी अधिक प्रत्यारोपित बल लगा रहे हैं इस प्रकार से, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, आपने बिंदु बी यानी कि प्रत्यास्थ सीमा को क्रॉस कर लिया है। अब जैसे ही आप इसे छोड़ते हैं यानी प्रत्यारोपित बल हटाएंगे तो जो ये तार है वो पुनः अपनी विमाओं में या अपनी मैं कहूं प्रारंभिक अवस्था में नहीं आती है। देखिए थोड़ी सी ये खिंच चुकी है। समझ में आया क्यों? क्योंकि यहाँ पर इसने अपनी प्रत्यास्थ सीमा को खो दिया है या कह सकते हैं खोना शुरू कर दिया है।
समझ में आया? यानी कि यदि मैं बात करूं यहाँ पर बिंदु सी की, ठीक है, तो बिंदु सी पर यदि आप प्रत्यारोपित बल हटाते हैं तो जैसा आपने यहाँ पर देखा कि जो तार है वो पुनः अपनी अवस्था में नहीं आती है, यानी कि यहाँ पर क्या हो गया है, अब ये यहाँ पर आएगी, यानी कि यहाँ पर आपने प्रतिबल हटा दिया, यहाँ पे प्रतिबल कितना है, शून्य है, परंतु यहाँ पर एक विकृति आ चुकी है, ये यहाँ पर ना आकर के तार अब यहाँ पर आएगी और इसे हम क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है स्थायी विरूपण। जो क्यों आया है, क्योंकि यहाँ पर वस्तु ने अपनी प्रत्यास्थता को खो दिया है। ठीक है, ये पता भी होना चाहिए ऐसा क्यों हुआ था। बी पर ऐसा क्यों नहीं हुआ था, क्योंकि बी पर प्रत्यास्थता अभी भी थी वस्तु में, यहाँ पर नहीं है, तो यहाँ पर ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये कहलाता है स्थायी विरूपण। क्या इतनी बात समझ में आई? अब यहाँ पर क्या होगा, जैसे जैसे आप इस पर और प्रतिबल लगाते हैं और प्रतिबल लगाते हैं, और मान लीजिए यदि मैं बात करूं बिंदु डी की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो प्रतिबल है वो कैसा है, ये देखिए अधिकतम, यानी कि जो वस्तु है यानी कि तार, क्योंकि हमने यहाँ पर तार को लिया है, तो ये इससे अधिक प्रतिबल को सहन नहीं कर सकती है, यानी कि इससे अधिक प्रतिबल लगाने पर अब इसमें क्या होगा, इसमें डैमेज आना शुरू हो जाएगा। ठीक है, यानी कि ये अधिकतम प्रतिबल है जो ये वस्तु या तार सह सकती है। इस बिंदु डी को क्या कहते हैं, इसे कहते हैं चरम सामर्थ्य बिंदु। ठीक है, अब देखिए इसके पश्चात क्या होगा, देखिए अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे जैसे प्रतिबल कम हो रहा है विकृति तो काफी ज्यादा बढ़ रही है, क्योंकि यहाँ पर जो डी के पश्चात आपने प्रतिबल को कम तो किया है परंतु लगाया तो है, यानी कि अब ये वस्तु डैमेज होना शुरू हो गई है। और ऐसे करते करते क्या होगा, एक बिंदु ई हमें ऐसा मिलेगा जिस पर कि ये वस्तु जो है आप कह सकते हैं ऐसे दो भागों में टूट जाएगी। ठीक है, क्योंकि आपने इसके चरम सामर्थ्य बिंदु के बाद भी इस पर प्रतिबल लगाया है। ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा प्रतिबल लगाने पर भी बहुत अधिक विकृति हो जाती है और इस बिंदु ई को कहा जाता है विभंजन बिंदु। ठीक है, क्या कहा जाता है, विभंजन बिंदु। अब जैसा कि मैंने कहा था कि बिंदु सी के पश्चात क्या होता है, जो वस्तु होती है वो अपनी प्रारंभिक अवस्था में नहीं आती है, है ना, यानी कि उस पर क्या हो जाता है, एक स्थायी विरूपण आ जाता है, यानी कि ये यहाँ पर कैसा होगा, एक प्लास्टिक की तरह एक्ट करती है, यानी कि व्यवहार करती है। तो यहाँ पर जो ये एरिया है, यानी कि ये देखिए सी से लेकर के ये पूरा एरिया, यहाँ पर जो वस्तु है वो एक प्लास्टिक की तरह बिहेव कर रही है, तो इस रीजन को कहा जाता है प्लास्टिक आचरण। यदि इस रीजन को प्लास्टिक आचरण कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर इस पर एक स्थायी विरूपण आ गया है, जैसे प्लास्टिक होता है ना, उससे यदि आप प्रतिबल लगाएंगे तो एक वो स्थायी विरूपण आ जाएगा। अब यहाँ पर जो ये एरिया है, इस रीजन को क्या कहेंगे?
कहा जाता है प्रत्यास्थ आचरण। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो वस्तु है उसके अंदर प्रत्यास्थता है, जिसके कारण वो प्रतिबल हटाने पर पुनः अपने किस पे आ जा रही है, प्रारंभिक अवस्था में आ जा रही है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये जो मैंने अभी आपको समझाया। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये सभी अच्छे से समझ में आ गया होगा।